बहुत समय पहले की बात है, एक गांव में एक सेठ जी रहते थे। वह काफ़ी बूढ़े हो गए थे। वह बहुत ही धार्मिक थे। उनके यहाँ पर पीढ़ियों से अपार धन संपदा थी। धन भी इतना था कि खूब खर्च खर्च करने पर भी खत्म नहीं होता था। लेकिन ऐसा कहा जाता है कि माँ लक्ष्मी का स्वभाव बड़ा ही चंचल होता है, कभी इस घर तो कभी उस घर। एक रात को सेठ जी अपने स्वप्न में देखते हैं कि एक स्त्री जो पूरी तरह से सजी हुई है, सोलह श्रृंगार किए हुए है, कोई देवी जैसी दिखाई दे रही है। वह अपने घर के द्वार से दूसरे घर को जा रही है। सेठ जी तुरंत उन्हें रोककर पूछते हैं कि हे देवी, आप कौन हैं? मेरे घर में आप कब आ गईं और मेरा घर छोड़कर आप कहाँ को जा रही हैं? आपको देखकर मुझे लगता है कि आप कोई भगवान हैं। मैंने आपको पहले कभी नहीं देखा। वह स्त्री बोली कि मैं लक्ष्मी हूँ। मैं तुम्हारे यहाँ कई पीढ़ियों से निवास कर रही हूँ, किंतु अब मेरा मन यहाँ से भर गया है, इसलिए मैं यह घर छोड़कर जा रही हूँ। लेकिन मैं तुम पर अत्यंत प्रसन्न हूँ, क्योंकि जितने समय मैं तुम्हारे पास रही तुमने मेरा मान रखा, साधु संतों की खूब सेवा की, ब्राह्मणों और गरीबों को खूब भोजन कराया। तुम्हारे द्वार से कोई खाली हाथ नहीं गया। गांव के लोगों के लिए कुएं, तालाब, गौशाला, मंदिर बनवाए। तुमने लोगों के कल्याण के लिए कई कार्य किए। अब जाते जाते मैं तुम्हें निराश नहीं करूंगी। जो वरदान मांगना चाहते हो वो मुझसे मांग लो। सेठ जी ने सोचा कि मेरे घर पर और भी कई लोग हैं, चार चार बहुएं हैं। अगर अकेले मैंने कोई निर्णय ले लिया तो वो सब मुझसे नाराज होंगी। मैं सबसे बात करके आपको बताऊंगा। कृपया कर आप कल रात को दर्शन दें। अगले दिन सेठ जी अपने स्वप्न के बारे में सबको बताते हैं। सेठ ने चारों बहुओं की सलाह ली। एक बहू ने अनाज के गोदाम भरवाने को कहा तो दूसरी बहू ने, यदि अनाज के गोदाम में कीड़े लग गए तो? यह सुनकर सेठ जी कहते हैं, यह बात तो सही है। तीसरी बहू कहती है, आप तो धन से भरे चार महल मांग लो, खूब धन रहेगा तो कोई परेशानी नहीं आएगी। यह सब बातें सबसे छोटी बहू सुन रही थी। वह मध्यम वर्गीय परिवार से थी। उसने कभी धन के बारे में इतना नहीं सोचा था। वह बचपन से ही धार्मिक कार्यों में लगी रहती थी, सत्संग में जाया करती थी, गरीबों को खाना खिलाती थी। उसने कहा, पिताजी, लक्ष्मी जी का स्वभाव बड़ा ही चंचल होता है। उन्हें जाना है तो वो जाएंगी ज़रूर। रही बात सोने चांदी रुपए पैसों की, वो हमेशा नहीं रहेगा। हमारी आने वाली पीढ़ी आलस और अहंकार में अपना जीवन बर्बाद कर लेगी।
आप तो लक्ष्मी जी से कहो कि आप जाना चाहती हो तो चले जाओ, लेकिन मुझे यह वरदान दो कि मेरे घर में हमेशा प्रेम भाव रहे, अतिथियों का हमेशा सम्मान रहे, कोई मेरे द्वार से खाली हाथ न जाए, क्योंकि यदि हम सभी लोगों के बीच प्रेम भाव रहेगा तो कठिनाई के दिनों भी आसानी से कट जाएंगे। यह बात सेठ जी को ठीक लगती है। अगले दिन रात को लक्ष्मी जी सेठ जी के स्वप्न में वापस आती हैं। मांगो, क्या वरदान मांगते हो? सेठ कहता है, मैंने अपनी सभी बहुओं से सलाह ली। अंत में माँ, मैं आपसे यही प्रार्थना करना चाहता हूँ कि मेरे घर में सदैव अतिथियों का सम्मान होता रहे, मेरे घर के द्वार से कोई खाली हाथ ना जाए, मेरे घर के लोगों के बीच हमेशा प्रेम भाव बना रहे और विपत्ति के समय सारा परिवार साथ खड़ा रहे। यह सुनकर लक्ष्मी जी चौंक जाती हैं और बोलती हैं, जिस घर में अतिथियों का, संतों का, गरीबों का सम्मान होता है, जहाँ पर आपसी प्रेम भाव होता है, जहाँ पर हरि कथा होती है, वहाँ पर स्वयं नारायण निवास करते हैं और मैं नारायण की पत्नी हूँ, मैं उन्हें छोड़कर कैसे जा सकती हूँ? ऐसा वरदान मांगकर तुमने मुझे यहाँ रुकने पर विवश कर दिया है। यह बात सुनकर सेठ जी बहुत प्रसन्न हो जाते हैं। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि जिसके हाथ सेवा और दान के लिए खुले हुए होते हैं, माँ लक्ष्मी उनके घर सदैव विराजती हैं। बोलिए माँ लक्ष्मी की जय।